हेलो बच्चों, स्वागत है आपका Book Hoppers में। आज हम करेंगे NCERT class 3rd hindi की किताब से चैप्टर 2 शेखीबाज मक्खी। शेखीबाज किसे कहते हैं? शेखीबाज उसे कहते हैं जो अपने बारे में बड़ी-बड़ी बातें करे। तो चलिए हम चैप्टर शुरू करते हैं। एक जंगल था। उस जंगल में एक शेर भोजन करके आराम कर रहा था। इतने में एक मक्खी उड़ती उड़ती वहां आ पहुंची। शेर ने दो तीन दिनों से स्नान नहीं किया था, इसलिए मक्खी शेर के कान के एकदम पास भिन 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 करने लगी। तो एक जंगल था बच्चों, वहाँ पर एक शेर खाना खाने के बाद आराम कर रहा था। तभी वहाँ पर एक मक्खी आती है। जो मक्खी थी वो कान के, अ, शेर के बिल्कुल कान के पास आ जाती है, क्योंकि शेर ने कई दिन से स्नान नहीं किया था। स्नान मतलब शेर कई दिन से नहाया नहीं था, इसलिए मक्खी शेर के कान के पास आकर भिन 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 करने लगती है। शेर को मुश्किल से नींद आई थी। उसने पंजा उठाया, मक्खी उड़ गई, लेकिन फिर से शेर के कान के पास भिन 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 शुरू हो गई। अब शेर को गुस्सा आया। तो जो शेर था वो अभी अभी सोया था, लेकिन तभी मक्खी आकर उसके कान के पास भिन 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 करने लगी। शेर को इस बात से गुस्सा आया, जैसे ही उसने पंजा उठाया तो मक्खी वहां से चली गई, लेकिन उसके बाद फिर से वापस आ गई। उसके बाद वह दहाड़ा, अरे मक्खी दूर हट, वरना तुझे अभी जान से मार डालूंगा। मक्खी ने धीरे से कहा, छी छी, जंगल के राजा के मुंह से ऐसी भाषा शोभा नहीं देती। दहाड़ होती है शेर की आवाज़। तो जो शेर था वो दहाड़ा, उसने कहा कि मक्खी दूर हट जा, वरना तुझे मैं मार डालूंगा। तो मक्खी उससे कहती है कि जो जंगल का राजा होता है, अगर वो ऐसी बातें करे तो उसको शोभा नहीं देती, मतलब शेर के, अ, मुंह से ऐसी बातें अच्छी नहीं लगती। शेर को ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। इस बात से क्या होता है कि शेर का जो गुस्सा था वो बढ़ गया। उसने कहा, एक तो मुझे सोने नहीं देती, ऊपर से मेरे सामने जवाब देती है, चुप हो जा वरना अभी। इतना बोली थी, उसके बीच में मक्खी बोल पड़ी। मक्खी, मक्खी क्या कहती है, वरना क्या कर लोगे, मैं क्या तुमसे डर जाऊंगी, मैं तो तुमसे भी लड़ सकती हूँ, हिम्मत है तो आ जाओ। अब जो मक्खी थी उसको शेर से बिल्कुल डर नहीं लग रहा था। आ, शेर के गुस्सा करने के बाद भी वो शेर को कहती है कि मैं तुमसे डरूंगी नहीं, हिम्मत है तो आ जाओ, लड़ लो।
उसके बाद क्या होता है, शेर आग बबूला हो उठा, मतलब शेर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया। उसके कान के पास में पंजा मारा। शेर ने अपने कान के पास में पंजा मारा। मक्खी तो उड़ गई पर कान जरा छिल गया। मक्खी उड़कर शेर की नाक पर बैठी तो उसने मक्खी को फिर पंजा मारा। मक्खी फिर उड़ गई। अब की बार शेर की नाक छिल गई। तो जो शेर था वो बार बार पंजे मार के अपने आप को ही घायल किए जा रहा था। मक्खी बार बार उड़ जाती थी और बार बार शेर को ही चोट लगती थी। मक्खी कभी शेर के माथे पर बैठती, कभी गाल पर, तो कभी गर्दन पर। शेर पंजा मारता जाता और खुद को घायल करता जाता। मक्खी तो फट उड़ जाती। तो बार बार शेर पंजा मार रहा था और अपने आप को घायल कर रहा था। मक्खी का कुछ भी बिगाड़ नहीं पा रहा था। अंत में शेर ऊब गया। ऊबने का मतलब शेर मक्खी को उड़ाते उड़ाते अब बोर हो चुका था और थक भी गया था। वह बोला, मक्खी बहन अब मुझे छोड़ो, मैं हारा और तुम जीती, बस। मक्खी घमंड से चूर होकर उड़ती उड़ती आगे बढ़ी। तो जब शेर ने मक्खी से कहा कि मैं हार गया और तुम जीत गई, इस बात से मक्खी को बहुत ज़्यादा घमंड हो गया। इस बात से घमंड में वो उड़ती चली गई। सामने एक हाथी मिला। मक्खी ने कहा, अरे हाथी, मुझे प्रणाम कर, मैंने जंगल के राजा शेर को हराया है। तो जब मक्खी उड़ती जा रही थी, उसको आगे एक हाथी मिलता है। तो मक्खी हाथी से कहती है कि तू मुझको प्रणाम कर, मैं तो अभी शेर को हरा कर आई हूँ, इसलिए जंगल में अब मेरा राज चलेगा। हाथी ने सोचा, इस पागल मक्खी से बहस करने में कौन समय बर्बाद करे। हाथी ने सूंड ऊपर उठाकर मक्खी को प्रणाम किया और आगे बढ़ गया। तो बच्चों, जो हाथी था वो बहुत समझदार था। उसने सोचा मक्खी तो पागल हो गई है, तो उससे किस बात की बहस करनी। तो जैसे उसने कहा कि मुझको प्रणाम कर, तो हाथी ने अपनी सूंड उठाई और मक्खी को प्रणाम कर दिया और आगे चला गया। सामने से एक लोमड़ी ये सब देख रही थी। लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराने लगी। इतने में मक्खी ने लोमड़ी से कहा, अरे ओ लोमड़ी, चल मुझे प्रणाम कर, मैंने जंगल के राजा शेर और विशाल काय हाथी को भी हरा दिया है। तो अब की बार मक्खी के सामने एक लोमड़ी आती है। लोमड़ी तो पहले से ही सब कुछ देख रही थी। तो अब वो मक्खी लोमड़ी से कहती है कि मैंने तो जंगल के राजा शेर को भी हराया है और विशाल काय मतलब बहुत बड़े, जिसका शरीर बहुत बड़ा हो। विशाल काय का अर्थ होता है बहुत बड़े शरीर वाला। ऐसे हाथी को भी हराया है, इसलिए वो लोमड़ी से कहती है कि तू भी मुझको प्रणाम कर। लोमड़ी ने उसे प्रणाम किया।
और धीरे से बोली, धन्य हो मक्खी रानी, धन्य है आपका जीवन और धन्य है आपके माता पिता। लेकिन मक्खी रानी उधर एक मकड़ी दिखाई दे रही है ना, वह आपको गाली दे रही थी, उसकी जरा खबर लो ना। लोमड़ी बहुत चालाक थी। लोमड़ी को पता था कि जो मकड़ी होती है वो मक्खी को खा जाती है, इसलिए लोमड़ी ने अपनी बातों से जो मक्खी पहले से ही मूर्ख थी और घमंड में पागल हो चुकी थी उसको बेवकूफ़ बनाया और कहा कि एक मकड़ी है जो कि उसको गाली दे रही है, तो जाकर मकड़ी की खबर लो, मतलब मकड़ी से मिल के आओ, मकड़ी को सबक सिखाओ। यह सुनकर मक्खी गुस्से से लाल हो उठी। मक्खी बोली, उस मकड़ी को तो मैं चुटकी बजाते ख़त्म कर सकती हूँ। चुटकी बजाते मतलब अभी एकदम से जो काम जल्दी से हो जाए। यह कहते हुए मक्खी मकड़ी की तरफ झपटी और मकड़ी के जाले में फंस गई। मक्खी जाले से छूटने की ज्यो ज्यो कोशिश करती गई त्यों तो और भी अधिक फंसती गई और अंत में वह थक गई और हार गई। यह देखकर लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराती हुई वहां से चली गई। तो जो मक्खी थी वो गुस्से में गई और मकड़ी के जाल में जाकर फंस गई और जैसे जैसे वो उससे छूटने की कोशिश करती, ज्यो ज्यो का मतलब जैसे जैसे, त्यों त्यों का मतलब वैसे वैसे, तो जैसे जैसे वो उससे छूटने की कोशिश करती वैसे वैसे वो जाल में और अधिक फंसती जाती और आखिरकार वो थक गई और हार गई और लोमड़ी भी वहाँ से मुस्कुराते हुए चली गई। और ये हमारी कहानी लिखी है योगेश जोशी ने। तो चलिए अब इसके प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। सबसे पहले है, कैसी लगी कहानी। कक्षा में साथियों के साथ बातचीत करो। तुम्हें कहानी में कौन सबसे अच्छा लगा और क्यों? तो आपको अपनी क्लास में बातचीत करनी है कि आपको कहानी में कौन अच्छा लगा। हो सकता है आपको हाथी अच्छा लगा हो, हो सकता है आपको लोमड़ी अच्छी लगी हो। जो भी आपको अच्छा लगा हो उसके बारे में आपको क्लास में बातचीत करनी है। मक्खी मकड़ी के जाल में फंस गई थी, फिर क्या हुआ होगा? कहानी आगे बढ़ाओ। तो अब तो मक्खी मकड़ी के जाल में फंस गई थी, उसके बाद क्या हुआ होगा? उसके बाद जो मकड़ी थी उसने मक्खी को खा लिया होगा। इसी तरीके से आपको इस कहानी को आगे बढ़ाना है। आगे है कहानी का नाम। अगर कहानी का नाम मक्खी को ध्यान में न रखकर लोमड़ी और शेर को ध्यान में रखकर लिखा जाता तो उसके क्या-क्या नाम हो सकते थे। आपको यहाँ पर वे नाम लिखने हैं। जैसे अगर लोमड़ी को ध्यान में रखकर कहानी का नाम रखा जाता तो हो सकता है कहानी का नाम होता चतुर लोमड़ी या फिर समझदार लोमड़ी। और अगर शेर को ध्यान में रखकर कहानी का नाम रखा जाता, हो सकता है उसका नाम होता मूर्ख शेर या फिर आलसी शेर। अब कहानी के लिए एक और नया शीर्षक सोचो। यह शीर्षक कहानी के किसी पात्र पर नहीं होना चाहिए। कहानी की किसी घटना के बारे में ये शीर्षक हो सकता है। तो जो शीर्षक अभी आपको सोचना है वो कहानी के किसी पात्र के बारे में, किसी कैरेक्टर के बारे में नहीं होना चाहिए। हो सकता है आपका शीर्षक जो कहानी में कोई घटना घटी हो उसके बारे में हो सकता है। तो आपको ऐसा ही कोई शीर्षक लिखना है। कहानी का कोई शीर्षक हो सकता है जैसे घमंडी का सिर नीचा या फिर जैसी करनी वैसी भरनी। अगर आप कोई नया शीर्षक रखना चाहते हैं तो आप वो भी यहाँ पर लिख सकते हैं। आगे है शेर की जगह तुम। मक्खी ने जब शेर को जगाया तो वह आग बबूला हो गया। आग बबूला मतलब उसको बहुत गुस्सा आया। अगर तुम्हें जब कोई नींद से जगाता है तो तुम क्या करते हो, आपको यहाँ पर बताना है। आप बता सकते हैं कि हमें आ, कोई नींद से जगाता है तो हम उसे कहते हैं कि हमें सोने दो, हमें नींद आ रही है, या फिर हम अभी थोड़ी देर में उठ जाएंगे। उसके बाद है मक्खी उड़ाते उड़ाते शेर ऊब गया था, तुम क्या करते करते ऊब जाते हो। आप इसमें लिख सकते हैं हम खाली बैठे बैठे ऊब जाते हैं, कभी कभी देर तक पढ़ते पढ़ते ऊब जाते हैं, कई बार बहुत देर तक खेलते खेलते भी ऊब जाते हैं, कभी हमारा दोस्त अपनी एक ही बात कई बार सुनाता है तो भी हम ऊब जाते हैं। मान लो तुम शेर हो, मक्खी ने तुम्हारे साथ जो कुछ किया वह लोमड़ी को बताओ। तो आप कैसे बता सकते हैं? आप बता सकते हैं लोमड़ी बहन देखो इस मक्खी ने मुझे कितना तंग किया है, इसने मुझे पूरे दिन सोने भी नहीं दिया, मेरे मना करने पर भी वह मुझे तंग करती रही। आगे आप बता सकते हैं कि कभी ये मेरे नाक पर बैठती रही, कभी मेरे कान पर बैठती रही। इसी तरह की और भी बहुत सारी बातें आप अपने मन से बनाकर लोमड़ी को बता सकते हैं। शेर तो भोजन करके आराम कर रहा था, तुम खाना खाकर क्या-क्या करते हो? आपको बताना है कि अक्सर आप क्या करते हो और कभी-कभी क्या करते हो। तो अक्सर आप क्या करते होंगे? स्कूल से आकर खाना खाकर आराम ही करते होंगे और कभी-कभी, कभी-कभी आराम करते हुए टेलीविज़न भी देखते होंगे।
शेर ने भोजन में क्या खाया होगा? तुम क्या क्या खाते हो? तो शेर एक मांसाहारी जानवर है, इसलिए उसने किसी जानवर को मारकर ही खाया होगा। और आप क्या खा सकते हैं? आप खाते हो दाल, चावल, सब्जी, फल। आगे है किसने क्या कहा। नीचे कहानी से जुड़ी हुई कुछ तस्वीरें दी गई हैं, इनमें कुछ न कुछ बोला जा रहा है। सोचो और लिखो कौन क्या बोल रहा है। तो अभी हमने जो कहानी पढ़ी उसमें हमने इन सब के बारे में पढ़ा है। तो यहाँ पर जैसे मक्खी शेर से कुछ बोल रही है, हो सकता है मक्खी शेर से बोल रही हो कि तुम मुझको नहीं हरा पाओगे, मैं तो तुमसे भी लड़ लूँगी। तो आपको यहाँ पर यही बातें लिखनी है। इस पिक्चर में शेर मक्खी से कुछ बोल रहा है, यहाँ पर हो सकता है शेर बोल रहा हो कि मैंने तो हार मान ली है, तुम जीत गई और मैं हार गया। आगे यहाँ पर मक्खी हाथी से बात कर रही है, तो यहाँ पर मक्खी हाथी को बता रही होगी कि मैं तो शेर को भी हरा कर आई हूँ, इसलिए तुम मुझको प्रणाम करो। और आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं कि हाथी अपनी सूंड उठाकर मक्खी को प्रणाम भी कर रहा है। यहाँ पर जो मक्खी है वो लोमड़ी को अपनी आ, बातें बता रही है कि मैंने इस हाथी को हराया है, मैंने शेर को हराया है, और लोमड़ी ये बातें सुन रही है। उसके बाद आप यहाँ पर इस पिक्चर में लिख सकते हैं कि लोमड़ी ने अपनी चालाकी से जो मक्खी थी उसको मकड़ी के जाल में फंसा दिया और इस तरह मक्खी से छुटकारा पाया। कौन क्या है, कहानी के हिसाब से बताओ। इस कहानी में घमंडी कौन है? इस कहानी में घमंडी है मक्खी। चतुर कौन है? चतुर है लोमड़ी। चतुर मतलब चालाक। समझदार कौन है? समझदार है हाथी। डरपोक शेर। सबसे चतुर कौन है? लोमड़ी ही है। आलसी, आलसी इस कहानी में शेर था। नेक्स्ट है चुटकी बजाते ही। चुटकी बजाते ही का मतलब होता है बहुत जल्दी कर लेना। तुम कौन कौन से काम चुटकी बजाते ही कर लेते हो, आपको यहाँ पर बताना है। ऐसे कौन से काम आ, काम है जो आप फटाफट से कर लेते हैं, तो आपको यहाँ पर वो काम लिखने हैं। उसके बाद है अब तुम अपनी एक टोली बनाओ, तुम में से एक लीडर बनेगा, वह बाकी बच्चों को करने के लिए काम देगा जिसे चुटकी बजाते ही करना होगा। जैसे बाहर से पांच पत्तियां लाओ और उनके नाम बताओ, या फिर शेखीबाज मक्खी के पात्रों के नाम बताओ। जो सबसे जल्दी कर लेगा वह लीडर बनेगा। तो इसी तरह का खेल आपको खेलना है अपनी क्लास में अपने दोस्तों के साथ में। तो उनको कोई भी काम देंगे और उनको चुटकी बजाते ही मतलब जल्दी से वो काम करना होगा। जो काम जल्दी कर लेगा वही लीडर बनेगा। आगे है रास्ता ढूंढो। यह मकड़ी उस रास्ते से जाना चाहती है जिस पर चलकर सबसे ज़्यादा जाले मिले। अंदर जाने के लिए चार और पाँच, पाँच रास्ते हैं, उनमें से कौन सा रास्ता ऐसा होगा जिनमें सबसे ज़्यादा जाले मिलेंगे। इसमें जो रास्ता चार चार नंबर का रास्ता है उसमें सबसे ज़्यादा जाले आते हैं, जिसमें जैसे हम चलना शुरू करेंगे यहाँ से तो उसमें जैसे एक, उसके बाद ये रास्ता यहाँ से होते हुए जा रहा है और नीचे ये जाता है, यहाँ पे आएगा दूसरा जाला, तीसरा, चौथा, उसके बाद ये रास्ता यहाँ से मुड़ता है। इसी तरीके से इसमें चलते हुए सबसे ज़्यादा आठ जाले आते हैं। तो आपको रास्ता नंबर चार चुनना है, लेकिन आपको बाकी सारे रास्तों पर भी देखना है कि कितने जाले आते हैं। उसके बाद है भाषा की बात। इन वाक्यों को आपको अपने ढंग से लिखना है, जैसे शेर आग बबूला हो उठा, शेर गुस्से से पागल हो गया। इन वाक्यों को आप ऐसे लिख सकते हैं। उसकी जरा खबर लो ना, इसको आप कैसे लिख सकते हैं? इसको आप लिख सकते हैं उसके बारे में पता करो या फिर उसे जाकर ठीक से समझाओ। उस मकड़ी को मैं चुटकी बजाते ही ख़त्म कर देती हूँ। इसको आप कैसे लिख सकते हैं? इसको आप लिख सकते हैं उस मकड़ी को मैं शीघ्र ही मार देती हूँ या जल्दी से मार देती हूँ। जंगल के राजा के मुंह से ऐसी बातें शोभा नहीं देती। इसे आप कैसे लिख सकते हैं? आप लिख सकते हैं जंगल के राजा को ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। उड़ते मंडराते, इनके पास तुमने अक्सर किन किन को उड़ते मंडराते देखा है? जैसे जलते बल्ब के आसपास, उसके आसपास हमको क्या उड़ते और मंडराते नजर आता है? अक्सर हमको वहाँ मच्छर उड़ते दिखेंगे, छिपकलियाँ मंडराती दिखेंगी और पतंगे उड़ते दिखेंगे। खेतों में, खेतों में हमको दिखेंगी टिड्डियाँ, मच्छर, चिड़ियाँ। इकट्ठे हुए पानी के ऊपर, जो पानी या तो बारिश में या फिर किसी और जगह इकट्ठा हो जाता है, उसके ऊपर हम अक्सर मच्छर या फिर मक्खी को उड़ते हुए देख पाते हैं। फूलों पर, फूलों पर हमें अक्सर भंवरे और तितलियाँ उड़ती और मंडराती हुई नजर आती हैं। कचरे के ढेर पर, कचरे के ढेर पर हमको अक्सर मच्छर मक्खियाँ दिखाई देती हैं। हलवाई की मिठाइयों की दुकान पर, वहाँ पर हमको मक्खियाँ या फिर मधुमक्खियाँ उड़ती और मंडराती हुई दिखाई देती है। कौन है शेखीबाज? क्या तुम किसी शेखीबाज को जानते हो? कौन है वह? वह किस चीज़ के बारे में शेखी बघारता है? तो आपको अपने किसी ऐसे दोस्त के बारे में या फिर किसी ऐसे जानकार के बारे में लिखना है जो आपको लगता है कि शेखीबाज है, अपने बारे में बड़ी-बड़ी बातें करता है, और उसके बारे में आपको यहाँ पर लिखना है और सबको उसके बारे में बताना है। और इसी के साथ हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। I hope आपको अच्छे से समझ आया होगा। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके बच्चों, बाय।